Hello everyone, welcome to Global Online. So आज की ये वीडियो आप सभी nta ugc net उम्मीदवारों के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट एंड इंफॉर्मेटिव वीडियो है। इस वीडियो में हमारा मेजर फोकस उन स्टूडेंट्स पर है जो भी जून 2023 Examination के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो आप सभी स्टूडेंट्स बहुत ही अच्छे से अपनी तैयारी में जरूर लगे हुए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं सभी लोग इस चीज का इंतजार कर रहे हैं कि कब एनटीए कोई एक ऑफिशियल अपडेट जारी करेगा, कब एनटीए की तरफ से कोई पब्लिक नोटिस जारी किया जाएगा रिलेटेड टू एप्लीकेशन फॉर्म्स। तो आप सभी स्टूडेंट्स को मैं बता देना चाहती हूं कि इस वीडियो में आज हम इसी अपडेट, इसी एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में बात करने वाले हैं। हम ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देखेंगे and nta ugc net examination से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज आई है वो सभी देखेंगे एंड यहाँ पर हम एनालिसिस करेंगे कि आखिरकार ये ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कब एनटीए जारी करने वाला है। तो आप सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। इसी के साथ स्टूडेंट्स, कम समय है, आप लोगों को आज ही अपनी तैयारी पर जुड़ जाना है। सो इसके लिए पेपर वन के फास्ट प्रिपरेशन के लिए रिवीजन क्रैश कोर्स हम लेकर आए हैं, जिसमें आपको हम 100% सिलेक्शन की गारंटी देते हैं। एग्जाम का लेटेस्ट पैटर्न क्या है, डिफिकल्टी लेवल क्या है, इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए ही ये क्रैश कोर्स हमने लॉन्च किया है। इसमें आपको पेपर वन के टोटल 10 यूनिट्स को हम डेली लाइव लेक्चर्स के साथ कवर करवाएंगे। सो आप चाहे हिंदी मीडियम या फिर इंग्लिश मीडियम, किसी भी लैंग्वेज में पेपर वन की तैयारी कर रहे हो, आपको दोनों ही लैंग्वेजेस में सेपरेट सेशंस हम प्रोवाइड कराते हैं। साथ ही 10 यूनिट्स के नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिलेंगे, जिसको आप अपने मोबाइल या लैपटॉप में इजीली डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। 60 प्लस मॉक टेस्ट यहाँ पर हम आपको देते हैं। इस मॉक टेस्ट में आपको मोस्ट एक्सपेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे एंड ये क्वेश्चंस आपको एग्जाम में एज इट इज देखने को मिल सकते हैं। इससे आपका पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा, साथ ही आपको आइडिया भी मिल जाएगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स 2000 से भी ज्यादा एमसीक्यूज वाला एक पीडीएफ हम आपको प्रोवाइड कराते हैं, जिसमें आपको सभी previous year questions, most repeated questions, most expected questions मिलेंगे एंड एग्जाम के दौरान हम लेटेस्ट करंट अफेयर्स की सीरीज भी यहाँ पर आपको ऐड करके देते हैं। सो आप सभी स्टूडेंट स्क्रीन पर दिए गए किसी भी नंबर पर कांटेक्ट करके इसको ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए फ्लैट 40% ऑफ में लेकर आई हूँ, यानी कि आपको सिर्फ 2400 रुपीज पे करना है इस कोर्स के लिए। एग्जाम जब तक नहीं हो जाता तब तक आपके लिए ये कोर्स वैलिड रहेगा। इसके अलावा फ्री वीडियोस देखना चाहते हो तो ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। ऐप डाउनलोड करने के बाद स्टोर सेक्शन पर जाओगे तो सर्च बार में आपको लिखना है ugc net 2023, आपके सामने कंप्लीट कोर्स आ जाएगा। इसको जैसे ही आप कंटेंट सेक्शन पर क्लिक करते हो आपके सामने फ्री वीडियोस है इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए, हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए। एंड इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हो पेपर वन के यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं। सो जिसमें यूनिट से आप अपनी तैयारी शुरू करना चाहते हो आप वहां से स्टार्ट कर सकते हो। तो ये डेफिनेटली कोर्स आप लोगों को बहुत बेनिफिट, बेनिफिशियल रहेगा, तो आप आज ही इसको ज्वाइन जरूर कीजिएगा।
इसी के साथ डिस्कशन पर आगे बढ़ते हैं। सो जैसे कि स्टूडेंट्स मैंने आप लोगों से कहा कि जून 2023 में होने वाले एप्लीकेशन फॉर्म से रिलेटेड हम डिस्कशन करने वाले हैं। सो आपको ये तो पता ही है कि 13 जून से लेकर के 22 जून के बीच में एग्जाम होने वाला है। ये चीज हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। एंड एप्लीकेशन फॉर्म का सबसे बड़ा कंफ्यूजन है, लेकिन यहाँ पर देखो एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पर तो नहीं, लेकिन जो भी न्यूज़ चैनल होते हैं, ऑनलाइन वेबसाइट्स होती हैं जहाँ पर लेटेस्ट न्यूज़ आती है, वहाँ पर ये न्यूज़ हम लोगों को मिली है। एंड इसमें साफ-साफ लिखा है कि NTA will activate the UGC NET June session link soon, यानी कि जल्दी ही nta ugc net examination के ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स का लिंक जल्दी ही शुरू करने वाला है। As of now the expect exact date has not been announce. तो इसमें कहा गया है एग्जैक्ट कौन सी डेट पे अनाउंस होगा ये अभी तक नहीं बोला गया है, लेकिन फिर भी स्टूडेंट्स को उन्होंने ये आइडिया दे दिया है इस न्यूज के माध्यम से कि मई मंथ के फर्स्ट वीक तक वो एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स जो हैं वो जारी हो जाएँगे। सो, इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर आप लोग देखोगे तो किसी भी वेबसाइट पर, चाहे वो एनटीए की वेबसाइट है, चाहे वो ugc net की वेबसाइट है, या फिर अगर आप लोग ट्विटर की बात करें, कहीं पर भी इस एग्जामिनेशन से रिलेटेड कोई भी नोटिस नहीं आया है, कोई भी न्यूज नहीं आई है। सो, अब हम लोग इसी न्यूज पर विश्वास करते हुए, आप चाहो तो इसका लिंक देख सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूँगी, आप लोग खुद भी ये न्यूज पढ़ सकते हो। इस न्यूज में यही लिखा है कि मई के फर्स्ट वीक में एक्सपेक्टेड है कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स आ जाएँगे। सो, इसके आगे का क्या प्रोसेस होता है ये भी मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। सो, देखो स्टूडेंट्स, मान लीजिए फर्स्ट मई को एप्लीकेशन फॉर्म्स आते हैं, फर्स्ट मई आज है, एंड आपको पता होगा कि एनटीए ज्यादातर जो नोटिस है, जो लिंक एक्टिवेट करता है वो इवनिंग के टाइम पर ही करता है, राइट। सो आज अगर आप फर्स्ट मई, सेकंड मई या मई के फर्स्ट वीक में ये वीडियो देख रहे हो, online link, online application forms आ जाते हैं जिसको मिनिमम 21 डेज एनटीए एक्टिवेटेड रखता है एंड मैक्सिमम ये 30 डेज तक जाता है। तो हम लोग ये एक्सपेक्ट करते हैं कि मई का जो पूरा का पूरा मंथ है ये आप लोगों के ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स में ही चला जाएगा। ओके, सो यही है। एंड uh, अभी तक देखो आपने देखा है कि एनटीए किस तरीके से काम करता है, कुछ भी हम अनुमान नहीं लगा सकते, हम जो न्यूज आपके सामने है वही आपको बता रहे हैं। सो, अब यहाँ पर स्टूडेंट्स अगर आपको भी ये कंफ्यूजन है कि अगर मई के पूरे वीक में, पूरे मंथ में, यानी कि 30 मई तक अगर एनटीए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स ही फिल करवाता है तो क्या एग्जाम 13 से 22 जून के बीच में होगा? अगर आप लोगों को भी इसमें कंफ्यूजन है या आप लोगों को क्या लगता है एग्जाम होना चाहिए जून में या फिर एनटीए को जुलाई तक का वेट करना चाहिए, जुलाई में एग्जाम को शिफ्ट करना चाहिए, क्या आपको लगता है, क्या आप, आपको लगता है कि एनटीए को इस तरीके से फॉलो करना चाहिए स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस, क्योंकि स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो रहे हैं कि कैसे वो दो महीने से भी कम समय में अपने एग्जाम की तैयारी करेंगे एंड क्या वो इतने कम समय में एग्जाम qualify कर पाएंगे, खास करके वो स्टूडेंट जिनका पहली बार अभी एग्जाम होने वाला है। तो आप सभी स्टूडेंट्स के माइंड में जो भी क्वेरीज हैं, जो भी आप आपको डाउट्स लग रहे हैं, आप कमेंट करके शेयर कर सकते हो। यहाँ पर ऐसा होता है कि सभी स्टूडेंट्स अपने व्यूज शेयर करते हैं और उसके बाद फिर प्रॉपर एनालिसिस करके आपको पता चल जाएगा कि क्या एनटीए को इस तरीके से काम करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। ओके, सो स्टूडेंट्स, अगर ये न्यूज़ आप लोगों को हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड हमारे चैनल पर बने रहिए। जैसे ही एनटीए Online Application Form का लिंक जारी करता है, सबसे पहले आपको Global Online की तरफ से ही ये चीज़ें पता चल जाएंगी। तो आप इन चैनल पर बने रहिए एंड कोर्सेज को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। इन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप इंक्वायरी भी ले सकते हो एंड सबसे पहले आप ऐप को डाउनलोड करके फ्री वीडियोस भी देख सकते हो। I know आपको ये वीडियोस हंड्रेड परसेंट बेनिफिशियल रहेंगी एंड आपको ये पसंद भी बहुत ज़्यादा आएंगी। तो आज ही आप इन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। So thank you so much for watching the session and I wish you all the very best.